स्वागत है आपका दोल्ट हो स्कैन हिस्टियूट के यूट्यूब चैनल पर और इस लेक्टर में पढ़ेंगे एकनोमिक और सोशल काम से इसको उमलग शॉर्ट फोर में क्या बोलते हैं फ्रेंस कि को साथ तो ये युनाटेड नेशन ग्रूप का एक पाट है ठीके फ्रेंड जो हुआ है उसकी नई अनॉसमेंट हुए 23rd जुलाई को फिर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने यहां पर एक स्थीज लिया है ठीक है तो ये बॉड़ी न्यूज में था इसलिए हम इस चीज को पढ़ेंगे ठीक है इसके एम्स क्या है इंडिया इसका मेंबर क्या कब बना था ठीक है कौन-कौन से रीजन का रिप्रेजेंटेशन होता है कितने सीट्स हैं यह हम इस लेक्चर में देखिंगे ठीक है तो रिसेटली इनका एक डायलोग सब्मेट हुआ था मुल्टिलाइटरियल्जम आप्टर कोविड-19 वार काइड उवें डूबी निटेट 75th anniversary ठीक है और प्राइमनिस्टर ऑफ इंटार जैसे मैंने आपको बली बली विए इन्होंने स्पीच दिया था इंडियास बाटल अगेंस कोविड-19 और इंफसाइज दर नीड ऑफ मल्टिलाइटरियल्जम ठीक है यूडिलाटरियल्जम नहीं मल्टिलाटरियल्जम जहां पे एक कंस इस बेस्ट डिशिजन बेकिंग पॉसस होता है जहां कि बहुत सारे कंट्रीज पार्टिसिपेट करते हैं और एक थोरू डिसकुशन होता है और अंसर लेकिए और उसका हम लोग लगे ये पॉस्टिटिव रिजल्ट्स लेकिया है ठीक है एक होता है यूडिलाटरियल्सम जिनी लाटरिल्सम मतला गाउर शिफ एक कंट्री कोई एक कंट्री वह ही यूडिट करेगा वही अपना डॉमिनेट रहेगा जो कि मलीजी लाटरलालिसम में क्या होता है कि मुलीपल ऐता है और व्लिब कंकीशन होता है जो कि इसमें लिए अलिए देखा इनीमिन क hear और लिस सीट मिलना चाहिए Union Security Council, में ज्सकों भूण होता है? UNSC नयदरेशन Security Council इसमें क्या होता है? आज पर्मेनेट मेंबर होते हैं और paar्मानेट मेंबर होते हैं दस से नॉन्पर्मानेट मेंबर होते हैं ठीक है US, UK, France, China और Russia और इनके पास क्या होते है फ्रेंट्स वीड़ पादर तो UNSC के बारे में जो चीज़े हैं हमने यह आपके देखी फानली वह आपस टॉपिक प्याते हैं इको सब्सक्राइब तो इको सब्सक्राइब में मिंबर्स केतने होते हैं 54 मिंबर्स होते हैं कौन-कौन से तो इसका अंदर है तो इसका मेंबर्स है 21 देसम्बर 2020 को खत्म हो जाए है तो आपको ध्यान रखना है इंडिया अभी इसका मेंबर है इसकी मेंबर्शिप 31st December 2020 को खत्म हो जाए हो जाए है और रिसेंटली इसके नया प्रेशिदेन्ट एलेक्ट हुए है इसका नाम है मुणिर अक्रम और यह कहा के है तो आपको प्रेशिदेंट के बार में पुछा रहता है और इस विच वगे इस पूलरी इस प्रेशिदेंट आप एको ड्रावान नाम तो हना कि economic and social council है, तो ऐसा नहीं है, यह बस economic and social related issues पर भी काम करता है, इसमें एक environmental issues भी आते हैं, यह environmental issue के dimension में भी काम करता है, उसमें coordinate करता है, policy review करता है, policy dialogue होते हैं, अपने recommendation देता है, और environments related, implement करवाता है, internationally appropriate development goals, ठीक है friends, तो यह ध्यान रखिएगा, यह तिन चीज़े बहुत important है, economic and social council पर इस lecture में, ठीक है friends, एक चीज़ और है, जो बहुत important है कि यह किसके साथ deal करता है, coordinate किसके साथ करता है, तो 14 UN specialised agency होते हैं, वो कौन से होते हैं, उसमें deal करेंगे separately, उसमें पर जब हम affiliate lecture बनाएंगे, उसमें, ठीक है, उन में से कुछ-कुछ agencies यहां पर द है, ठीक है, तो इन सब को साथ यह coordinate करता है, कि अपने प्रोग्राम को कैसे implement कराना है, क्या policy होनी चाहिए, कैसे क्या होना चाहिए, तो यह सब चीज़े coordinate करता है, ठीक है friends, तो basically economic and social council में आपको याक्त करना है, रखना है friends, तीन चीज़े, इसका president जो अभी आया है, मुनी र बेफोर, belonging to different region, कितने साल का term होता है friends, 3 years का term होता है, इनके members का, और finally आपको क्या भाड में रखना है friends, economic इकनॉमिक और शॉशल एंगिल तो रहता है ये पिलस इनवारमंटल अगल भी इसमें रहता है इसमें कहा रहता है, इसमें क्या रहता है इ 내度 आ तो ये ध्यान में रख्याधू अगर्ल 은दे दौ्टर श्युक्ट किया ज़ते हैं , में पक्ल одно- अगहाई रहता है अगर ये लेक जुरेने, thank you.